Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Shakti pharma. दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं जनरल नॉलेज के अति महत्वपूर्ण प्रश्न। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए दोस्तों अब हम बिना देरी के स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। क्वेश्चन नंबर 126, भारतीय खनन विद्यालय कहाँ स्थित है? Option A Ranchi, option B Dhanbad, option C Jamshedpur and option D इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी धनबाद। ठीक है, तो दोस्तों याद रखिएगा भारतीय खनन विद्यालय धनबाद में स्थित है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर है 127, फोर्ट विलियम कॉलेज कहाँ है? तो बताइएगा दोस्तों फोर्ट विलियम कॉलेज कहाँ पर है? Option A Agra, option B New Delhi, option C Mumbai and option D Kolkata. तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी कोलकाता। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा 128, विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? Option A Rabindranath Tagore, option B Raja Ram Mohan Roy, option C Bankim Chandra Chatterjee and option D इनमें से कोई नहीं। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी रविंद्रनाथ टैगोर। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा 129, शिक्षा में सुधार हेतु ब्रिटिश सरकार ने सैडलर आयोग कब नियुक्त किया? ऑप्शन ए 1911 में, ऑप्शन बी 1917 में, ऑप्शन सी 1920 में एंड ऑप्शन डी 1922 में। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी 1917 में। ठीक है, तो याद रखिएगा दोस्तों शिक्षा में सुधार हेतु ब्रिटिश सरकार ने सैडलर आयोग कब नियुक्त किया? 1917 में। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर है 130, मुगल काल में किस भाषा को रेख्ता कहा गया है? Option A Urdu, option B अरबी, ऑप्शन सी तुर्की एंड ऑप्शन डी फारसी। तो हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन ए यानी उर्दू। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है 131, भारत की किस भाषा को इटालियन ऑफ द ईस्ट कहा जाता है? Option A Tamil, option B Malayalam, option C Telugu and option D Bangla. तो हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन सी यानी तेलुगु। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर है हमारा 132, देश के एकमात्र किस राज्य की राजभाषा अंग्रेजी है? Option A Nagaland, option B Sikkim, option C Manipur and option D Mizoram. तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी नागालैंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है 133, निम्नलिखित देशों में से किसमें तमिल एक प्रमुख भाषा है? Option A Myanmar, option B Mauritius, option C Singapore and option D Indonesia. तो हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन सी यानी सिंगापुर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है 134, आमिर खुसरो ने किसके विकास में अग्रणी भूमिका निभाई? Option A Awadhi, option B Bhojpuri, option C Brajbhasha and option D Khari Boli. हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन डी यानी खड़ी बोली। याद रखिएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। जो अमीर खुसरो हैं, अमीर खुसरो ने किसके विकास में अग्रणी भूमिका निभाई? तो खड़ी बोली, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब क्वेश्चन नंबर है हमारा 135, त्रिपुरा की राजभाषा है। तो दोस्तों बताइए त्रिपुरा की जो है राजभाषा कौन सी है? Option A Hindi, option B Bangla, option C Malayalam and option D Naga. तो हमारा जो करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन बी यानी बांग्ला। तो दोस्तों याद रखिएगा जो बांग्ला है वो त्रिपुरा की राजभाषा है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों हिंदी बताइए किसकी राजभाषा है? तो याद रखिएगा हिंदी जो है वो राजभाषा किसकी है? एक तो यूपी यानी उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश की राजभाषा है, और सेकंड है एमपी यानी मध्य प्रदेश की राजभाषा भी हिंदी है, और एक है यूके, यूके यानी उत्तराखंड की राजभाषा भी हिंदी है, और झारखंड, झारखंड की भी राजभाषा हिंदी ही है, याद रखिएगा, ठीक है। अच्छा दोस्तों ये बताइए मलयालम किसकी भाषा है राजभाषा? तो याद रखिएगा मलयालम जो है वो केरल की राजभाषा है, नोट कर लीजिए, ठीक है, ठीक है। केरल की राजभाषा कौन सी है? मलयालम। अब दोस्तों आप कमेंट करिएगा कि जो नागा है वो किस राज्य की राजभाषा है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है 136, निम्नलिखित में से कौन से राज्य ने उर्दू को अपनी सरकारी भाषा के रूप में स्वीकृति प्रदान की है?
Option A Rajasthan, B Jammu Kashmir, option C Andhra Pradesh and option D Madhya Pradesh. तो हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन बी यानी जम्मू कश्मीर। तो दोस्तों याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर ने उर्दू को अपनी सरकारी भाषा के रूप में स्वीकृति प्रदान की है। ठीक है दोस्तों, ये बताइएगा आप राजस्थान की राजभाषा कौन सी है, कमेंट करिएगा जल्दी से। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है 137, दूरदर्शन की प्रथम समाचार वाचिका कौन थी? Option A Shobhana Jagdish, option B Avinash Kaur Sarin, option C Pratima Puri and D Salma Sultan. तो हमारा जो करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन सी यानी प्रतिमा पुरी। तो दोस्तों प्रतिमा पुरी जो थी दूरदर्शन की प्रथम समाचार वाचिका थी, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है 138, दूरदर्शन का दैनिक राष्ट्रीय कार्यक्रम किस वर्ष आरंभ किया गया? ऑप्शन ए 1980 ईस्वी, ऑप्शन बी 1972 ईस्वी, ऑप्शन सी 1975 ईस्वी एंड ऑप्शन डी 1981 ईस्वी। तो हमारा जो करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन बी यानी 1972 ईस्वी। तो दोस्तों याद रखिएगा, दूरदर्शन का दैनिक राष्ट्रीय कार्यक्रम 1972 ईस्वी में आरंभ किया गया था। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है 139, सबसे अधिक डाकघर किस देश में है? दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको नोट कर लीजिएगा। सबसे अधिक डाकघर किस देश में है? तो option A Bharat, B France, C Japan and option D चीन। तो हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन ए भारत। ठीक है, तो भारत में सबसे अधिक डाकघर हैं। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा 140, यदि postal index, postal index number, postal index number means दोस्तों पिन, याद रखिएगा पोस्टल इंडेक्स नंबर, ये जो हमारी पिन होता है पी आई एन, इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? Postal index number. यदि पोस्टल इंडेक्स नंबर 6 से शुरू हो तो वह डाकघर संभवतः किस राज्य में स्थित होगा? बताइए। Option A Maharashtra, option B Karnataka, option C Kerala and option D इनमें से कोई नहीं। तो हमारा जो करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन सी यानी केरल। तो दोस्तों याद रखिएगा, अगर पिन कोड 6 से यानी 6 से स्टार्ट होता है तो वो संभवतः किस राज्य का कोड होगा? वो केरल का होगा, याद रखिएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर है हमारा 141, मुंबई महानगर का एसटीडी कोड क्या है? Option A zero double one, option B zero double two, option C zero double three and option D zero double four. तो हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन बी यानी जीरो डबल टू। दोस्तों ये बताइए एसटीडी की फुल फॉर्म क्या होती है? कमेंट करिए जल्दी से, एसटीडी की फुल फॉर्म कमेंट करिए जल्दी से कमेंट बॉक्स में। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है 142, निम्नलिखित में से किस भक्ति संत ने अपने संदेश के प्रचार के लिए सबसे पहले हिंदी का प्रयोग किया? Option A Dadu, option B Tulsidas, option C Ramanand and option D Kabir. हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन सी यानी रामानंद। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर है 143, भारत में मनी ऑर्डर प्रणाली का प्रारंभ हुआ। तो भारत में मनी ऑर्डर प्रणाली का प्रारंभ कब हुआ ये बताना है हमें। ऑप्शन ए 1880 ईस्वी, ऑप्शन बी 1882 ईस्वी, ऑप्शन सी 1884 ईस्वी एंड ऑप्शन डी 1907 ईस्वी। तो हमारा जो करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन ए यानी 1880 ईस्वी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा 144, भारत में डाक टिकट कब जारी किया गया? ऑप्शन ए अठारह सौ उनसठ ईस्वी, ऑप्शन बी अठारह सौ चौवन ईस्वी, ऑप्शन सी अठारह सौ बयासी ईस्वी एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन बी यानी अठारह सौ चौवन ईस्वी। तो दोस्तों याद रखिएगा भारत में जो डाक टिकट जारी हुए थे अठारह सौ चौवन ईस्वी में जारी हुए थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसको नोट कर लीजिए। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा 145, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहाँ है? Option A Bhopal, option B Guwahati, option C Chennai and option D Bastar. हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए भोपाल। दोस्तों आप ये बताइए भोपाल जो है कहाँ की राजधानी है, जल्दी से कमेंट करिएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है 146, भारतीय सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? Option A Hyderabad, option B New Delhi, option C Chandigarh and option D Dehradun. D यानी देहरादून। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब क्वेश्चन नंबर है 147, राजस्थान स्थित जावर की खानें किस खनिज के लिए प्रसिद्ध हैं? ऑप्शन ए जस्ता, ऑप्शन बी तांबा, ऑप्शन सी लोहा एंड ऑप्शन डी ये सभी। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी जस्ता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है 148, धार्मिक कविताओं का संकलन कुरल किस भाषा में है? Option A Greek, option B Pali, option C Telugu and option D Tamil. हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन डी तमिल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 149, विधायिका को किस प्रकार की सरकार में कार्यपालिका से अधिक प्राथमिकता मिलती है? ऑप्शन ए संघीय सरकार, ऑप्शन बी संसदीय सरकार, ऑप्शन सी अधिकारवादी सरकार एंड ऑप्शन डी राष्ट्रपति सरकार। हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन बी यानी संसदीय सरकार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 150, अनवार सुहेली ग्रंथ किसका अनुवाद है? Option A Panchatantra, option B Sursagar, option C Ramayana and option D Mahabharata. हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पंचतंत्र। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए। Thank you for watching.